आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, आज का प्रश्न है, माना dy बटे डी एक्स बराबर a x minus b y plus a बटा b x plus c y plus a a b c अचर हैं, बिंदु दो कोमा पाँच से होकर जाने वाले वृत्त को निरूपित करता है तो बिंदु ग्यारह कोमा छः की इस वृत्त से न्यूनतम दूरी है। तो यहाँ देखिए मैं चार विकल्प दे रखे हैं और बताना है कौन सा विकल्प सही है, ना। तो देखिए मैं dy बटे डी एक्स ऐसा दे रखा है, तो यहाँ देखिए अपने पास हम क्या कर सकते हैं, चलिए अपने पास हम इनको वज्र कर देते हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ अपने पास चलिए पहले dx को इससे गुणा कर देते हैं, तो यहाँ अपने पास ए एक्स गुणा डी एक्स हो जाएगा, फिर माइनस का बी वाई गुणा डी एक्स हो जाएगा, तो माइनस का बी वाई गुणा डी एक्स हो जाएगा, फिर dx गुणा ए, तो यह जाएगा अपने पास प्लस का ए गुणा डी एक्स बराबर, यहाँ अपने पास देखिए बी एक्स गुणा डी वाई, तो यह जगह अपने पास बी एक्स गुणा डी वाई, फिर डी वाई सी वाई से होगा, तो यह जगह अपने पास प्लस का सी वाई गुणा डी वाई, फिर अपने पास ए गुणा अपने पास डी वाई है ना, तो यहाँ अपने पास प्लस ए गुणा अपने पास डी वाई। तो यहाँ से देखिए अपने पास हम चलिए सबको एक पक्ष में ले आते हैं, तो यहाँ हो जाएगा अपने पास ए एक्स गुणा डी एक्स, फिर अपने पास माइनस का बी वाई गुणा डी एक्स प्लस ए गुणा डी एक्स है ना, और इन सबको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा अपने पास माइनस का बी एक्स डी वाई, फिर अपने पास माइनस का सी वाई डी वाई, और यहाँ अपने पास माइनस का ए डी वाई, और ये हो जाएगा अपने पास बराबर जीरो। तो देखिए दोस्तों इसको हम देखें तो यहाँ अपने पास माइनस का बी वाई डी एक्स है और यहाँ अपने पास माइनस का बी एक्स डी वाई है। तो यदि इन दोनों से माइनस का बी उबनिष्ट ले लूँ या फिर, और देखिए अपने पास मैं इन सबको दूसरे पक्ष में ले जा रहा हूँ, मतलब माइनस से गुणा कर रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा, यहाँ अपने पास देखिए हम बी जो है वो अपने पास उबनिष्ट ले लेंगे, तो यहाँ अपने पास क्या बच जाएगा, यहाँ अपने पास वाई डी एक्स बच जाएगा और यहाँ अपने पास प्लस एक्स डी वाई बच जाएगा ना। देखिए यहाँ अपने पास बी उबनिष्ट आ रहा है, एक्स वाई डी एक्स यहाँ बच गया, एक्स डी वाई यहाँ बच गया और मैंने माइनस से गुणा कर दिया। अब देखिए ये अपने पास किसका था, प्लस का था, अब अपने पास ये माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा अपने पास ए एक्स डी एक्स है ना, तो ए एक्स डी एक्स, यहाँ अपने पास ये भी माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का ए डी एक्स, ये हो जाएगा अपने पास माइनस वाला, अब अपने पास प्लस का हो जाएगा, तो सी वाई डी वाई, और यहाँ अपने पास ये प्लस का हो जाएगा, तो ए डी वाई बराबर अपने पास जीरो। तो देखिए यहाँ अपने पास ये क्या होता है, तो यहाँ अपने पास देखिए y को छोड़ो x का अवकलन, x को छोड़ो y का अवकलन, तो ये होता है अपने पास d ऑफ x गुणा y है ना। तो देखिए तो देखिए अब हम क्या कर सकते हैं, चलिए अपने पास हम इसका समाकलन कर देते हैं। तो यहाँ आ जाएगा अपने पास समाकलन, यहाँ अपने पास हम b को आगे लिख लेते हैं और ये हो गया अपने पास d ऑफ एक्स वाई, फिर अपने पास माइनस यहाँ हो जाएगा अपने पास देखिए a तो आगे आ जाएगा और ये हो जाएगा अपने पास एक्स डी एक्स है ना। देखिए a,b,c अपने पास अचर है ना, यहाँ दे रखा है, तो अचर को अपने पास हम बाहर ले सकते हैं। फिर अपने पास माइनस यहाँ हो जाएगा अपने पास समाकलन dx, फिर अपने पास प्लस यहाँ हो जाएगा अपने पास c बाहर और ये हो जाएगा अपने पास y dy, फिर अपने पास प्लस ए बाहर और ये हो जाएगा अपने पास समाकलन dy और ये हो जाएगा अपने पास जीरो के बराबर। और सॉरी दोस्तों यहाँ अपने पास देखिए ए डी एक्स था ना, तो यहाँ अपने पास माइनस का ए समाकलन अपने पास डी एक्स है। तो देखिए क्या आ जाएगा, तो यहाँ अपने पास देखिए डी ऑफ एक्स वाई जो है उसका समाकलन अपने पास एक्स वाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अपने पास बी एक्स वाई, फिर अपने पास यहाँ हो जाएगा माइनस ए एक्स की घात दो बटे नीचे अपने पास दो, फिर अपने पास माइनस यहाँ आ जाएगा अपने पास ए डी एक्स का समाकलन एक्स हो जाएगा, फिर अपने पास प्लस ये हो जाएगा सी वाई की घात दो बटे नीचे अपने पास दो, फिर अपने पास प्लस ए डी वाई का समाकलन वाई और ये अपने पास जीरो के बराबर। तो यहाँ देखिए अपने पास हम इसको अच्छे से लिखना चाहिए तो माइनस से गुणा कर देते हैं ताकि अपने पास एक्स की घात दो और वाई की घात दो का गुणांक जो है वो अपने पास धनात्मक हो जाए और दो अपने पास हम लसा ले लेते हैं। तो एक्स की घात दो यहाँ हो जाएगा अपने पास माइनस सी वाई की घात दो, है ना, यहाँ हमने एक्स की घात दो का गुणांक धनात्मक बना लिया माइनस का गुणा करके। और देखिए यहाँ अपने पास दो लसा लिया है तो ये हो जाएगा अपने पास माइनस का दो बी एक्स वाई, है ना, माइनस क्यों, क्योंकि मैंने माइनस से गुणा किया है। और यहाँ अपने पास एक्स वाला पद क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास माइनस माइनस प्लस दो ए गुणा अपने पास एक्स और ये हो जाएगा अपने पास माइनस का दो ए वाई बराबर अपने पास जीरो। तो देखिए यहाँ अपने पास हमने समाकलन किया है, समाकलन किया है तो अपने पास एक अचर भी आएगा, जैसे अपने पास यहाँ सी वन आ रहा है, यहाँ सी टू, यहाँ सी थ्री, यहाँ सी फोर, सी फाइव, है ना, अनिश्चित समाकलन है। तो यहाँ अपने पास हम जो अचर पद आएगा उसके उसको चलिए अपने पास हम के वन बोल देते हैं और ये अपने पास जीरो के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ भी अपने पास क्या आएगा, यहाँ भी अपने पास प्लस का के वन बराबर अपने पास क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो देखिए यहाँ अपने पास हम बात करें तो ये जो है वो अपने पास किसकी समीकरण को निरूपित कर रहा है, तो ये अपने पास एक वृत्त की समीकरण को निरूपित कर रहा है ना। देखिए यहाँ अपने पास कह रहा है कि ये जो है वो अपने पास वृत्त को निरूपित करता है। तो वृत्त को निरूपित कर, करने के लिए क्या होना चाहिए, यहाँ अपने पास सबसे पहली बात तो x की घात दो और y की घात दो का गुणांक जो है वो अपने पास समान होना चाहिए। तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे कि a जो है वो अपने पास y का गुणांक माइनस सी के बराबर होना चाहिए, x की घात दो का गुणांक a y की घात दो का गुणांक के बराबर होगा, तो a बराबर माइनस सी हो जाएगा। दूसरी बात अपने पास एक्स वाई का गुणांक जो है, तो एक्स वाई अपने पास ये वाला पद, तो एक्स वाई का गुणांक जीरो के बराबर होना चाहिए, तो माइनस दो बी का मान अपने पास जीरो के बराबर होना चाहिए, जहां से अपने पास बी का मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो बी का मान अपने पास क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब देखिए यहाँ अपने पास हम बात करें तो ये हो जाएगा अपने पास ए की जगह अपने पास ए ही रहने देते हैं, माइनस सी की जगह ए रख देते हैं, तो ये हो जाएगा अपने पास ए एक्स की घात दो प्लस यहाँ अपने पास ए वाई की घात दो माइनस सी की जगह ए रख दिया, फिर अपने पास ये जीरो हो गया और ये हो गया अपने पास प्लस का दो ए एक्स माइनस दो ए वाई, है ना, तो माइनस दो ए वाई और यहाँ अपने पास प्लस का के वन बराबर अपने पास जीरो। तो चलिए अपने पास हम ए का भाग लगा देते हैं पूरे समीकरण में, तो यह आ जाएगा अपने पास x की घात दो प्लस y की घात दो प्लस यहाँ अपने पास दो एक्स, यहाँ अपने पास माइनस का दो वाई और ये हो जाएगा अपने पास के वन बटा नीचे अपने पास क्या आ जाएगा, नीचे अपने पास ए आ जाएगा और ये अपने पास बराबर हो जाएगा जीरो के, है ना। और यहाँ देखिए अपने पास हम के वन बटा ए को क्या लिख देते हैं, तो चलिए अपने पास मान लेते हैं कि के वन बटा ए जो है वो लेमडा है और यहाँ अपने पास लेमडा बराबर के वन बाई ए हम लिख देते हैं साइड में, और यहाँ अपने पास हम इसकी जगह क्या ले लेते हैं, इसकी जगह अपने पास हम लेमडा ले लेते हैं, तो लेमडा ले लेते हैं।
तो चलिए अपने पास अब हम बात करें तो ये जो है वो अपने पास कहाँ से जा रहा था, ये अपने पास बिंदु दो कोमा पाँच से होकर जाने वाला वृत्त है। तो यहाँ अपने पास दो कोमा पाँच से होकर जा रहा है, तो हम क्या कह सकते हैं कि दो कोमा पाँच जो है ना, बिंदु दो कोमा पाँच इस वृत्त के समीकरण को संतुष्ट करेगा, क्योंकि वृत्त अपने पास दो कोमा पाँच से होकर जा रहा है। तो दो रखेंगे तो दो का वर्ग चार हो जाएगा, पाँच का वर्ग पच्चीस हो जाएगा, फिर दो गुणा दो यह जाएगा अपने पास चार के बराबर, फिर अपने पास दो गुणा वाई तो यहाँ जाएगा अपने पास माइनस का दस प्लस का लेमडा बराबर अपने पास जीरो। तो कितना आ जाएगा, देखिए चार और चार आठ, आठ माइनस दस माइनस दो पच्चीस माइनस, तो यहाँ से अपने पास लेमडा का मान कितना आ जाएगा, माइनस का तेईस आ जाएगा। तो लेमडा बराबर अपने पास क्या आ गया, माइनस का तेईस आ गया। आगे हम बात करें तो देखिए यहाँ अपने पास हम वृत्त का समीकरण तो लिख सकते हैं अच्छे से, दोबारा लिख देते हैं। तो यहाँ अपने पास जो वृत्त आ गया वो आ गया अपने पास x की घात दो प्लस y की घात दो प्लस दो एक्स माइनस दो वाई और यहाँ अपने पास माइनस का तेईस बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ अपने पास हम इसका केंद्र और त्रिज्या निकाल सकते हैं। तो केंद्र जो है वो अपने पास क्या हो जाएगा, तो केंद्र की बात करें तो x के गुणांक का माइनस आप, तो यहाँ अपने पास दो बटे माइनस का दो कितना आ जाएगा, माइनस एक आ जाएगा, और y के गुणांक का माइनस आप, तो यहाँ अपने पास ये प्लस का एक आ जाएगा। और त्रिज्या की हम बात करें तो चलिए अपने पास हम त्रिज्या की बात करते हैं। तो त्रिज्या से अपने पास हम आर से दर्शाएंगे, ये होता है अपने पास under root of G square plus F square minus C. तो यहाँ से अपने पास क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा अपने पास अंडर रूट ऑफ माइनस एक का वर्ग एक प्लस एक का वर्ग एक और माइनस का सी। तो यहाँ अपने पास माइनस माइनस ये अपने पास प्लस का तेईस आ जाएगा। तो तेईस और एक चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, तो यहाँ अपने पास ये अंडर रूट पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस मतलब कि अपने पास आर का मान कितना आ गया, आर का मान अपने पास पाँच आ गया। अब देखिए यहाँ अपने पास जैसे मान लीजिए कोई भी वृत्त है, है ना, देखिए हमें इस बिंदु की छः कोमा ग्यारह कोमा छः की वृत्त से न्यूनतम दूरी ज्ञात करनी है। तो जैसे कि मान लीजिए ये हमारा कोई वृत्त है ना, अब कोई भी बिंदु अपने पास छः कोमा ग्यारह है, मान लीजिए अपने पास ये है, तो इससे न्यूनतम दूरी अपने पास कैसे निकालेंगे, तो हम क्या करेंगे, इस बिंदु की, है ना, इस बिंदु की यहाँ अपने पास केंद्र से दूरी निकालेंगे जो कि अपने पास डी होगी, और उसमें से अपने पास ये त्रिज्या निकाल देंगे तो हमें न्यूनतम दूरी प्राप्त हो जाएगी। और देखिए ये बिंदु तो अपने पास छह कोमा ग्यारह ही था, सॉरी ग्यारह कोमा छह था ना, तो बिंदु अपने पास क्या है, बिंदु हमने गलत ले लिया, बिंदु अपने पास यहाँ ग्यारह कोमा छह, तो बिंदु है अपने पास ग्यारह कोमा छह और हमें निकालनी है ये वाली दूरी जिसे अपने पास हमने चलिए इसको ही डी बोल देते हैं। तो यहाँ अपने पास देखिए डी किसके बराबर हो जाएगा, तो यहाँ अपने पास डी बराबर हो जाएगा, देखिए यहाँ अपने पास हम इस बिंदु को ए बोले, इस बिंदु को बी बोले, तो यहाँ अपने पास ये हो जाएगा ए बी में से अपने पास हम घटा देंगे इस त्रिज्या को, है ना, तो ये अपने पास ए बी माइनस आर के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से अपने पास डी बराबर क्या आ जाएगा, तो यहाँ अपने पास देखिए बिंदु ए के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, वृत्त का केंद्र तो माइनस एक कोमा एक है ना, देखिए यहाँ वृत्त का केंद्र निकाला था माइनस एक कोमा एक, तो यह जाएगा अपने पास डी बराबर, यहाँ जाएगा अपने पास अंडर रूट ऑफ देखिए एक्स टू, एक्स टू अपने पास क्या हो गया, यहाँ अपने पास ग्यारह एक्स टू हो गया, तो ग्यारह माइनस माइनस प्लस का एक और इसकी घात अपने पास दो, x two minus x one की होल घात दो, वाई टू, वाई टू अपने पास छः माइनस वाई वन तो माइनस एक की होल घात अपने पास दो, तो बारह का वर्ग हो जाएगा अपने पास एक सौ चौवालीस और पाँच का वर्ग हो जाएगा अपने पास पच्चीस और इस पूरे का वर्गमूल तो एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल हो जाएगा अपने पास तेरह के बराबर। तो डी का मान अपने पास तेरह आ गया।
लेकिन सॉरी यहाँ अपने पास माइनस आर भी करना था, तो आर घटाएंगे तो आर अपने पास कितना आया, आर अपने पास पाँच आया है, तो यहाँ अपने पास माइनस पाँच भी करेंगे तो यहाँ तेरह माइनस पाँच आ जाएगा, जहाँ से अपने पास डी का जो मान है वो आठ इकाई के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ अपने पास जो मिनिमम दूरी है, न्यूनतम दूरी है अपने पास बिंदु छः कोमा ग्यारह की वृत्त से, वो आठ इकाई के बराबर आ गई। आठ अपने पास हमें विकल्प दो में दे रखा है। धन्यवाद दोस्तों, उत्तर हो गया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।